आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे को नई वीडियो में। तो आज हम बात करने वाले हैं निर्मल सीड्स प्राईवेट लिमिटेड matar के बारे में। पूरा डिटेल से बात करेंगे, कितने दिनों का हो चुका है, क्या कंडीशन है, कितने इरिगेशन किए हैं। उसके साथ में इस प्रकार के वीडियो बनाने का हमारा मेन मोटिव ये रहता है कि जो किसान निर्मल सीड्स प्राईवेट लिमिटेड का मटर लगाना चाहते हैं उनको पहले से ही पता रहे कि अगर आप इस मटर को लगाते हो तो कितने दिनों में फलियाँ आती हैं, कितने दिनों में ये पककर तैयार होता है, और किसान समय से उसका खेत खाली कर सके ताकि दूसरी जो नेक्स्ट फसल है उसे समय से लगा सके। अधिकतर किसान क्या है कि पानी की कमी से मटर को लगाते हैं या फिर कोई अर्ली कोई ऐसी फसल ढूंढते हैं जिसे मटर हुआ अर्ली आ जाता है, तो समय से किसान दूसरी फसल लगाकर अपनी तैयारी कर सकता है। अभी फ़िलहाल में अगर बात करें इसकी सोइंग की तो 20 अक्टूबर की इसकी सोइंग है। आज की जो तारीख है 30 दिसंबर है। तो ओवरऑल इसको पूरे 80 दिन कंप्लीट हो चुके हैं और 80 दिनों के बाद आप देख सकते हैं क्या कंडीशन है। अभी अगर मेथड की बात करें तो हमारा जो सीड रेट है लगभग 30 से 35 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से डला, क्योंकि हमारी तीन रो थी। यहाँ से अगर आप देखोगे तो तीन जो रो थी ये थी 14 इंच पे, उसके बाद फिर 28 इंच का गैप, फिर 14 इंच पे, फिर 28 इंच का गैप। तो ये जो बीज वाला सेक्शन है जिसमें कि सीडड्रिल से सीडड्रिल की जो दूरी है, इसमें सीडड्रिल चली थी, थोड़ा सा डिस्टेंस कम ज़्यादा हो गया था, जिसकी वजह से बीच वाला जो गैप है ये तो पूरा ख़त्म हो गया, मतलब ये गैप पूरा भर चुका है। लेकिन जो हमने 28 इंच का गैप दिया था, जो बीच सेंटर वाली एक जिसको कुसली बोलते हैं हमारे क्षेत्र में, जिससे कि आप सोइंग करते हो नीचे, तो एक बीच से हमने सेंटर से बंद कर दी थी, जिससे कि जो डिस्टेंस है 14 से 28 इंच का हो गया। तो जो 28 इंच का गैप है वो अभी भी चलने फिरने के लिए पर्याप्त मात्रा में है। कहीं कहीं आपको दिखेगा हर तीन रो के बाद गैप। तो इसमें क्या है कि हमारा सीड भी कम डाला, उसके साथ में क्या है कि यहाँ से व्यक्ति आसानी से चल सकता है, स्प्रे वगैरह कर सकता है, तो दोनों चीज़ों की थोड़ी सी बचत हो जाती है। लेकिन इससे क्या है कि आपका थोड़ा सा जो प्रोडक्शन है ये डाउन आएगा, ये हो सकता है बिल्कुल। उसके साथ में क्या है कि हमारा सीड रेट काफ़ी कम डला है। अगर आप डालना चाहते हैं या फिर मटर लगाना चाहते हैं तो आपका जो सीड रेट है कम से कम 40 से 45 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से डलना चाहिए। और फिर ये क्या है कि आपकी आपकी जो रो से रो का डिस्टेंस है इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है, क्योंकि अगर आपकी रो से रो का जो डिस्टेंस है, जैसे हमने 14 इंच लगाया, अगर आप इसमें 9 इंच का डिस्टेंस करेंगे तो आपका सीड रेट ऑब्वियसली थोड़ा सा और बढ़ जाएगा। लेकिन इससे क्या है कि जितना ज़्यादा आप सीड रेट टाइट रखोगे आपका जो पौधा है वो काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ लेगा। अभी फ़िलहाल में 80 दिनों के बाद अगर बात करें क्या कंडीशन है, तो देखिए अभी फ्लावरिंग चल रही है। फ्लावरिंग के साथ में आपको बिल्कुल फलियों में इस प्रकार से पोड बने हुए स्टार्ट देंगे। और अगर देखें नीचे की साइड तो ये देखिए, मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, खैर फली का साइज़ बहुत बढ़िया है, दाने भी बहुत बढ़िया हैं और कुछ फलियाँ इसमें आई हैं जिसमें कि दाना भरा चुका है अस्सी दिनों के बाद में। ये कंडीशन आप देख रहे हो। अभी मैं आपको थोड़ी सी और दूसरी जगह दिखाऊं तो यहाँ की ये कंडीशन है। सुबह का समय है, थोड़ा सा क्या है कि गीला है। ये देखिए इस प्रकार की फलियाँ भरा चुकी हैं और ये भरा रही हैं। ये कुछ एक दो ऐसी फलियाँ हैं एक, एक पौधे में जिसमें कि दाना लगभग भरा चुका है। मतलब काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस रहता है। अगर आपकी दो चार फलियाँ हैं जो कि भरा चुकी हैं तो उनको अगर आप नहीं तोड़ोगे, तोड़ाई नहीं करवाओगे, तो जो बाकी फलियाँ हैं ये इनको थोड़ा सा भराने में समय लगेगा। और अगर बाकी फलियाँ भरा जाती हैं तो ये जो फलियाँ हैं इनका जो दाना है टाइट हो जाएगा, जिससे कि इसमें जो मटर का स्वाद रहना चाहिए, थोड़ा सा मिठासपन जो रहना चाहिए, ये नहीं रहती। तो ये थोड़ा सा ये सिस्टम रहता है। उसके साथ में क्या है कि अगर आप अर्ली में सोच रहे हैं तो अर्ली में आप इस मटर को ना लगाएं तो बेहतर है, क्योंकि अस्सी दिनों के बाद में भी अभी खेत खाली होने के कोई चांसेस नहीं है। खैर अभी दस पंद्रह दिन और देखते हैं इसकी क्या कंडीशन रहती है और कितने दिनों में पककर तैयार होता है, इसके बारे में तो खैर हम आपको बताते ही रहेंगे। लेकिन अगर आप अर्ली सोच रहे हैं कि यार हमारा जो खेत है लगभग नब्बे दिन में खाली हो जाए या फिर साठ दिन में खाली हो जाए, तो ये थोड़ा सा ऐसा है कि अस्सी नब्बे दिन में आपका खेत खाली नहीं हो पाएगा। ये देखिए, और हमने भी क्या इसी प्रकार से ये देखिए कुछ फलियाँ लगी हैं यहाँ पे। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो नीचे की तीन फलियाँ, ये फलियों में कुछ दाना है ये देखिए, लेकिन ऊपर वाली फलियाँ अभी इस कंडीशन में है। तो अभी क्या है कि अगर इन तीन फलियों को अपन तोड़ाई कराएंगे तो हो सकता है कि इसको तोड़ने के चक्कर में पूरा पौधा ख़राब हो जाए, क्योंकि क्या है कि लेबर जो तोड़ती है बड़ी स्पीड से तोड़ती है और उसको इस चीज़ से कोई मतलब नहीं है कि आपका पौधा बच रहा है, ख़राब हो रहा है, टूट रहा है, क्या हो रहा है। तो क्या है कि मटर की तोड़ाई एक ही बार होती है अगर ठीक से कराओ तो, और अगर बार बार दो तीन तोड़ाई करवाओ तो भी खैर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन हमारे क्षेत्र में क्या है कि एक ही तोड़ाई होती है। ये कंडीशन है अभी कुछ फलियों की। लगभग अगर देखा जाए तो समथिंग समथिंग लगभग बीस परसेंट फलियाँ जिनकी कंडीशन इस प्रकार की है, और लगभग अस्सी परसेंट फलियाँ जिनकी कंडीशन इस प्रकार की है। और अभी क्या है कि फ्लावरिंग भी आ रही है और ग्रोथ भी ले रहा है और साथ में फ्लावरिंग भी चल रही है। ये देखिए फ्लावरिंग अभी बहुत तगड़ी है। अगर इसको अपन चलाना चाहें तो लगभग लगभग अब आगे कम से कम ये समझ लिए कि बीस से पच्चीस दिन आराम से ले लेगा, लगभग सौ दिन से प्लस जा सकता है। देखते हैं, बाकी आपको अपडेट करते रहेंगे, क्योंकि अस्सी दिनों के बाद आपको अपडेट किया है जिसमें कि ट्वेंटी फाइव या फिर बीस परसेंट ऐसी फलियां हैं, बाकी जो अस्सी परसेंट फलियां हैं उसमें अभी दाना भराया नहीं है, उसके साथ में अभी फ्लावरिंग भी चल रही है। तो देखते हैं आप क्या कंडीशन रहती है, समय से खेत खाली होता है या फिर नहीं, क्योंकि आप सभी को भी पता है कि हमें इसमें सोयाबीन की जो कुछ वैरायटियां हैं उनकी सोइंग करना था, लेकिन अगर समय से खेत खाली हो गया तो बिल्कुल करेंगे, और अगर नहीं हुआ तो समझेंगे फिर क्या होगा।
बाकी फ्लावरिंग के हिसाब से और फलियों में क्या है कि गैपिंग नहीं है, दाने भी पर्याप्त मात्रा में है। लेकिन अगर आप समय से चाहते हो कि यार समय से खेत खाली हो जाए तो इसके लिए आपको थोड़ा सा रुकना ज़रूर पड़ेगा। खैर इस बार क्लाइमेट भी थोड़ा सा साथ नहीं दे रहा है, क्लाइमेट भी कुछ अलग प्रकार का है, कुछ इस प्रकार की कंडीशन है मटर की। बाकी आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि बेस्ट जो वैरायटी है जो कि साठ दिनों में पक जाती हैं, जिसको कि आपने अपनी फील्ड पर लगाया है, ऐसी कोई वैरायटी हो तो उसके बारे में कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना, ताकि जो किसान मटर की अर्ली वैरायटी ढूंढ रहे हैं उनको ये वैरायटी मिले और समय से उसकी सोइंग ज़रूर करें। बाकी एंड तक वीडियो वॉच करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।